Hello good evening my dear students, आपका स्वागत है हमारे चैनल English Blaster में। आज हम फिर से आपके लिए काफ़ी important video antonyms का क्लास लेके आए हैं। ये Antonyms काफ़ी important होता है, होता है हर एक एग्जाम्स के लिए, चाहे वो एग्जाम बोर्ड का हो, बिहार बोर्ड का, सीबीएसई, किसी भी बोर्ड का एग्जाम हो, नाइन टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ का एग्जाम हो, या फिर वो एग्जाम कंपटीशन लेवल का एग्जाम हो, एसएससी का एग्जाम हो, सीजीएल का एग्जाम हो, सीपीओ का एग्जाम हो, इन सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी important Antonyms है। इसलिए आप इनको अच्छे से पढ़ें। बस एक बार इसको पढ़ना है, बस इसको रिवाइज करते रहना है, पढ़ के रिवाइज करते रहना है, ये ऑटोमेटिक याद आ जाएगा। जब आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे सामने तो आपको ऑप्शन मिलेगा, आप ऑप्शन में आराम से टिक कर लोगे। तो इसको पढ़ने के लिए क्या करना पड़ता है बच्चों, इसका रिवीजन करना पड़ता है। इसको रटने से नहीं होता है, इसका रिवीजन करना पड़ता है। चलिए देखते हैं आज का हमारा Antonyms क्या-क्या है। आज का हमारा Antonyms है, अ, पहला एग्री। एक शब्द है एग्री। एग्री का मतलब होता है सहमत होना। क्या होता है? सहमत होना। और Antonyms का मतलब होता है उल्टा शब्द। तो सहमत होने का मतलब क्या होगा, इसका उल्टा क्या हो जाएगा, असहमत होना। ठीक है, तो उल्टा में मीनिंग मैंने नहीं लिखा है, इसलिए आप इसको है ना खुद मीनिंग इसमें अंडरस्टूड है कि ये एग्री का मतलब सहमत होना होता है, तो इसका हिंदी मीनिंग असहमत होना ही होगा, क्योंकि ये उल्टा शब्द है। ठीक है, ये मीनिंग अंडरस्टूड है, इसलिए मैंने लिखा नहीं। तो एग्री मीन्स होता है सहमत होना, और इसका जो, अ, Antonyms होगा क्या होगा, डिसएग्री। क्या होगा, डिसएग्री। नेक्स्ट एडवांटेज। एडवांटेज का मतलब होता है लाभ। एडवांटेज मतलब लाभ, और इसके, इसका Antonyms होगा डिस, डिसएडवांटेज। क्या? डिसएडवांटेज। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है एंजल। एंजल का मतलब होता है दू-, देवदूत, या बोल सकते हैं फरिश्ता, है ना, देवदूत या फरिश्ता। तो इसकी जो Antonyms होगी वो होगी डेविल। क्या? डेविल। ठीक है, नेक्स्ट एक्यूट। एक्यूट का मतलब होता है छोड़ देना, मुक्त कर देना। ठीक है, छोड़ देना या मुक्त कर देना। इसका जो Antonyms होगा कॉन्विक्ट होगा। क्या होगा? कॉन्विक्ट, एक्सेप्ट कर लेना। नेक्स्ट अब्सेंस। अब्सेंस का मतलब क्या होता है? अनुपस्थिति, है ना, इसी से बना है एब्सेंट। एब्सेंस का मतलब होता है अनुपस्थिति, मतलब अनुपस्थित। ठीक है, तो इसका Antonyms क्या बनेगा? प्रेजेंस, उपस्थिति, प्रेजेंस। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा बॉटम। क्या है? बॉटम। बॉटम का मतलब होता है नीचे। क्या होता है? नीचे, पेंदी बोल सकते हैं इसको, नीचे, तल होता है ना, तल, ये होता है बॉटम। और टॉप का मतलब क्या होता है? ऊपर। इसका एंटोनिम टॉप, टॉप मीन्स ऊपर। नेक्स्ट हमारा अगला है बाई। सब लोग जानते हैं बाई मतलब होता है खरीदना। ठीक है, तो इसका Antonyms क्या बनेगा? सेल। क्या बनेगा? सेल। बाई का सेल। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा ब्लंट। ब्लंट मतलब होता है भोथर, है ना। कभी-कभी हम कुछ काटते हैं, जैसे काटने का जो भी सामान होता है उसको जब किसी चीज़ को काटने के लिए यूज़ करते हैं तो कटता नहीं है, तो उसको हम बोलते हैं कि भोथर हो गया है। क्या हो गया है? भोथर। उसी को हम इंग्लिश में बोलते हैं ब्लंट। और ब्लंट का स-, अ, Antonyms क्या होगा बच्चों? ब्लंट का Antonyms होगा शार्प। शार्प मतलब बहुत तेज, नुकीला, धारदार बोल सकते हैं। नेक्स्ट, अ, बिजी मतलब व्यस्त, जानते हैं बिजी मतलब व्यस्त। व्यस्त का क्या होगा? आइडल मतलब सुस्त। नेक्स्ट ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल का Antonyms क्या होगा? अगली। ब्यूटीफुल मतलब सुंदर, अगली का मतलब होता है क्रूप, ठीक है, जो सुंदर नहीं है। नेक्स्ट है हमारा ब्लेसिंग। ब्लेसिंग मतलब होता है वरदान। क्या होता है? वरदान। और कर्स का मतलब होता है श्राप या अभिशाप बोल सकते हैं, श्राप या अभिशाप, ये इसका Antonyms. ब्रेवरी का Antonyms क्या हो जाएगा? ब्रेवरी का, अ, एंटो, Antonyms हो जाएगा काउ, कावर्डाइस, कावर्डाइस, ठीक है। ब्रेवरी का मतलब ये बहादुरी, वो डरपोक वाली बात हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा बिलीफ। बिलीफ मतलब होता है विश्वास, ठीक है। और इसका Antonyms बनता है डिसबिलीफ। क्या बनता है? डिसबिलीफ इसका Antonyms बनेगा बच्चों। अगर ये सारी वीडियोस, ये सारे वर्ड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे आपकी इंग्लिश भी अच्छी होगी और आपका Antonyms का प्रिपरेशन भी अच्छा होगा। इसलिए मैंने ज़्यादा वर्ड्स नहीं लिखा, दस बारह वर्ड्स होंगे। इसको डेली बस पढ़ना है, ये पढ़ते पढ़ते याद होते हैं, ठीक है। My dear students, अगर video आपको अच्छा लगा हो तो आप video को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारा सहयोग करें। जय हिंद, जय भारत।